नमस्कार दोस्तों स्वागर्थ करता हूँ आप सभी को टेकिराच यूट्यूब चैनल पर आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप अपने ओपो एंट्री या फिर किसी भी ओपो मोबाइल में इंसफिशेंट स्टॉरिज प्रॉब्लम को कैसे आप हमारे हम कम एप्लिकेशन चलाने के बाउजित भी जो है हमारा स्टॉरेज यहां पर फूल दिखाता है तो कैसे आप अन्वांटेट इस पैसे को अन्वांटेट जगे को आप खाली कर सकते हैं इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा यह देखने के बाद दोस्तों आप पैसे कमाना चाहते हैं तो वीडियो डिस्क्रिप्शन पर आपको लिंक मिल जाएगा आप चाहों तो चेक आउट कर सकते हैं यहां पर देखिए दोस्तों सबसे पहले तो आपको प्लेस्टोर पर जाना है प्लेस्टोर पर जाने के बात में यहां पर आप देख सकते हैं एक document file दोता है वह duplicate बन जाता है वीडियो duplicate बन जाता है ठीक है उसके वज़े से यहाँ पे 30% storage वह बिना मतलब के खाके रहता है ठीक है तो इसके लिए दोस्तों आपको यह application डाउनलोड करना है और इसे open करना है ठीक है अभी दोस्तों यह application के जरिये से भी कैसे fix करना है में दोस्तों यहाँ पे आपको क्या करना है full duplicate scan पे click करके यहाँ पे आपको scan now पे click करना है उसके बाद में दोस्तों यहाँ पे आपका system के अंदर जितना भी images, videos, photos, music है वो सारा यहाँ पे scan होना शुरू हो जाएगा आप देख सकते हो यहाँ पी scan हो चुका है अभी दोस्त कि देखें यहाँ पे 180 file कितना होगा 1.8 GB का आपके अंदर में fall to space जो है वो खाके रखाया अभी आपको क्या करना है यहाँ पे delete now पे click करना है are you sure confirm कर दीजए ओके तो आपका जितना भी duplicate file है वो delete हो जाएगा ठीक है तो दोस्तों यह था आपका एक उपाई जिसके मदद से आप duplicate file जो है वो delete कर सकते है अभी दूसरा तरिका क्या है कि दोस्तों आपको अपने mobile के settings पे जाना है और इसके बाद में दोस्तों यहाँ पे आपको application manager पे आपको जाना है हर mobile में अलग-अलग show होता है आपको mobile में शाहिद show करे apps या फिर application या फिर application manager जो भी application के अंदर हो गया Facebook, Twitter, Instagram, WhatsApp हो गया इसमें क्या होता है कि दोस्तों हमारा जो है data हम search करते है login वगरा करते है तो वह सारा details save होके रहता है ठीक है हमारा यहाँ पे inbuilt memory के अंदर तो इसी के वज़ज़ से हमारा जो है space बहुत ही कम हो जाता है अभी suppose कि मैंने Facebook को open किया यहाँ पे app अभी य से हटाने के लिए आपको क्या करना है clear data पे click करना है और उसके बाद में यहाँ पर आपको cleared कर देना है अभी cleared करने के बाद में क्या होगा कि दोस्तों आप देख सकते 129 पे आ चुका है ठीक है तो तो दुस्तों यहाँ पर कम से कम 300 MB आपका बच चुका है तो यह करने के ब बाद भी आपका storage जो ही वो कम नहीं हो रहा है तब आपको अपना mobile last option यह है कि आप अपना mobile को reset कर सकते है reset करने के बाद में क्या होगा कि जितना भी application का data usage वगरा है वो सारा खतम हो जाएगा तो खतम होने के वज़े से आप re application इंस्टॉल करेंगे तब आपका storage काफी आपके पास बच जाएगा तो यह तीन उपाए था दोस्तों मैंने आपको बता दिया तो उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आयोगा thanks watch